Hello friends, welcome to the Knowledge4you friends. So friends, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पोस्ट एसएससी डिप्लोमा की जो provisional merit list release हुई है उसके बाद आपको कौन सी स्टेप जो है वो फॉलो करनी है। मतलब अब आपकी मेरिट लिस्ट जो है वो लग चुकी है, उसके बाद आपको क्या कौन सी स्टेप जो है वो फॉलो करनी चाहिए। और फ्रेंड्स, मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि जिन भी स्टूडेंट्स का मेरिट नंबर वगैरह ज़्यादा आया है, सो फ्रेंड्स वो उनको आगे फर्दर स्टेप्स कौन सी फॉलो करनी है ताकि उनको भी एक जो है वो अच्छा कॉलेज मिल जाए। ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने जिनका मेरिट नंबर वगैरह ज़्यादा आया पर उनको गवर्नमेंट कॉलेज जो है वो मिल जाते हैं। सो फ्रेंड्स, ये सभी स्ट्रेटेजी के बारे में ही हम इस वीडियो में जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। ऑल्सो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि मैं जैसे ही वीडियोस डालूँ आपको नोटिफिकेशंस के थ्रू अपडेट मिलती रहे सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं provisional merit list निकलने के बाद आपको कौन कौन सी स्टेप्स जो है वो फॉलो करनी है। सो फ्रेंड्स, आपको आपकी जो provisional merit list है वो रिलीज़ हो चुकी है। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपनी provisional merit list में अपना सारा स्टेटस जो है वो चेक कर लेना है अच्छे तरीके से। आपका नाम, आपकी हर एक डिटेल, आपके जो मार्क्स वगैरह है वो खासकर अच्छे तरीके से चेक करना है, क्योंकि मैक्सिमम टाइम देखा गया है कि आपके जो मार्क्स वगैरह है उसी में गड़बड़ होती है। सो फ्रेंड्स, ये सब आप जो है वो चेक कर लेना, अपना मेरिट नंबर चेक करना, आपने जो भी स्टेट के हिसाब से मेरिट नंबर जो भी है डिस्ट्रिक्ट वाइज और आपकी जो कैटेगरी वाइज मेरिट नंबर वगैरह वो अच्छे तरीके से चेक कर लेना। इन केस अगर आपको लगता है कि आपकी कुछ डिटेल्स में गड़बड़ हुई है तो फ्रेंड्स आप अपने फॉर्म को ग्रेवरेंस में डालना। अब मैं आपको बताता हूँ ग्रेवरेंस क्या होता है। ग्रेवरेंस में ऐसा होता है कि आप को अपने फॉर्म में जो है वो लॉगिन करना पड़ता है और आपको साइड में एक दिखता है सेंड ग्रेवरेंस करके, यहीं पर आपको ऐसा जब आप लॉगिन करोगे तो फ्रेंड्स आपको यहीं पर सेंड ग्रेवरेंस करके एक ऑप्शन दिखाई देगा। उस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपको कुछ रीज़न दिखाई देंगे, जैसे आपको ग्रेवरेंस क्यों डाल रहे हो आप, आपके नाम में कुछ गलती हुई है, ऐसे करते करते आपको बहुत सारे जो है रीज़न दिखाई देंगे, एक अदर का भी रीज़न दिखाई देता हूँ, ठीक है। उसमें आपको अपना क्लिक करना है और अपना ग्रेवरेंस जो है वो सेंड करना है। जैसे ही आप सेंड करोगे ये जो जाएगा ये बोर्ड के पास जो है वो पहुंच जाएगा, वो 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 वहाँ से क्या करेंगे आपके जो फॉर्म है उसको अनलॉक कर देंगे, ठीक है। फिर आप अपना जो करेक्शन है वो अच्छे तरीके से कर लेना, ठीक है। ये सब बात तो हो गई। अब मैं आपको ये भी बताता हूँ कि provisional merit list में जिसका स्टेटस वगैरह सब कुछ अच्छा रहा है तो फ्रेंड्स उनको आगे कौन सी स्ट्रेटेजी वो फॉलो करनी है। सो फ्रेंड्स, अगर आपका रैंक कम आया है तो फ्रेंड्स आप अच्छे अच्छे कॉलेजेस की जो है वो लिस्ट वगैरह बनाना शुरू कर दो। जैसे आपको जैसे आपका रैंक अच्छा खासा है, फिफ्टी प्लस आया है या फिफ्टी के अंडर या हंड्रेड के अंदर भी आपका जो रैंक वगैरह वो आया है, तो फ्रेंड्स आप अपने एरिया के अच्छे कॉलेजेस का जो लिस्ट वगैरह वो बनाना शुरू कर दो। या तो फिर आपको जिस भी कॉलेज में जो भी ब्रांच होना उस ब्रांच के कितने शिफ्ट वगैरह होती है, ये सब की जानकारी आप उस वेबसाइट से निकाल लो या उनके कॉलेजेस में जाकर पूछ लो या उनके कट ऑफ वगैरह जो है वो अच्छे तरीके से देख लो, ठीक है। अब मैं आपको ये भी बताता हूँ कि जिन भी स्टूडेंट्स का रैंक वगैरह जो है वो ज़्यादा आया है तो फ्रेंड्स उनको स्टेप्स कौन सी जो फॉलो करनी है। सो फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते हैं इस साल जो है सभी को अच्छे मार्क्स जो है वो मिले हैं। इसी के चलते आपको पता है कि हर एक कॉलेजेस का जो कट ऑफ है वो बढ़ने वाला है, चाहे वो गवर्नमेंट हो, गवर्नमेंट का तो बढ़ने ही वाला है, ये पक्की बात है। प्राइवेट कॉलेजेस में भी जो अच्छे कॉलेजेस है, टॉप के कॉलेज है, उनका भी कट ऑफ जो है वो बढ़ने वाला है। और फ्रेंड्स मैं आपको समझा देता हूँ कि जैसे कि आप यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे एक स्टूडेंट का रैंक जो है वो हंड्रेड आया और एक स्टूडेंट का जो रैंक है वो थाउजेंड आया। सो फ्रेंड्स ये स्टूडेंट्स तो ये स्टूडेंट को तो कोई टेंशन नहीं है, इसको तो कोई भी कॉलेज जो है वो मिल जाएगा और अच्छी ब्रांच वहाँ पर आप इसको मिल जाएँगी। मगर टेंशन तो यही स्टूडेंट्स को है ना कि इन स्टूडेंट्स को कौन सा कॉलेज मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ कि आपको कौन सी स्टेप जो है वो फॉलो करनी है। जिन भी स्टूडेंट्स का रैंक वगैरह जो है वो ज़्यादा आया है, सो फ्रेंड्स वो कॉलेजेस की लिस्ट को अपनी बढ़ा दो। मतलब उन्होंने सोचा होगा कि हम मैं दो कॉलेज डालूंगा और दो की जगह आप ज़्यादा कॉलेज डालो। और मैं ये भी बताता हूँ आपको कि आप गवर्नमेंट कॉलेज भी उसमें ऐड करना और अपने जो कॉलेजेस की लिस्ट है उसमें गवर्नमेंट कॉलेजेस को ऊपर अरेंज करना, ताकि आपके चांसेस भी बढ़ जाए कि आपको हो भी सकता है कि आपको ब्रांच वहाँ पर मिल जाए। ऐसा भी देखा गया है कि हर बार ब्रांच मिल जाती है, ठीक है। ये सब प्रोसेस जो है वो आप फॉलो कर लेना, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ आपकी जो कैप राउंड भरते वक्त आपको कौन सी चीज़ें जो है वो ध्यान में रखना है। जब भी आप कैप राउंड भरोगे आपको वहाँ पर अपना एरिया वगैरह जो है वो सिलेक्ट करने आएगा, उसको सिलेक्ट करना, उसके बाद आपके कॉलेजेस खुल जाएंगे, उसमें आप गवर्नमेंट कॉलेजेस वगैरह जो है वो अच्छे तरीके से अरेंज कर लेना। मैं तो ये भी बोलूँगा कि आपको जो ब्रांच होना उसके अलावा भी ब्रांचेस डालना, तो आपको चांसेस बढ़ जाएंगे कि उस कॉलेज में आपको एक आधी ब्रांच में जो है वो एडमिशन मिल ही जाए, ठीक है। ये सब प्रोसेस जो है वो आपको फॉलो करनी है। सो फ्रेंड्स मैं आपको इंपॉर्टेंट डेट्स भी बता देता हूँ कि आपको कौन-कौन सी डेट्स पर क्या-क्या स्टेप जो है वो फॉलो करनी है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो provisional merit list है वो रिलीज़ हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी provisional merit list release हो चुकी है। इसके बाद जिन भी स्टूडेंट्स का फॉर्म वगैरह में गलत आया तो फ्रेंड्स वो ग्रेवेरेंस में डालेंगे फॉर्म अपने को, और उनकी जो डेट है वो 10 से 12 सितंबर तक उनको ये सारे जो है वो काम करने हैं। उसके बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट निकलेंगे, ठीक है। फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी 13 सितंबर को निकलेंगी और आपका 13 सितंबर को ही आपकी सीट मैट्रिक्स भी निकलेंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैप राउंड वन के लिए, और उसी दिन आपका जो कैप राउंड वन है वो भी चालू हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। कैप राउंड वन भी उसी दिन आपका चालू हो जाएगा, आपको तीन दिन मिलेंगे अपने ऑप्शन फॉर्म भरने के लिए, ठीक है। उसके बाद आपकी 18 तारीख को कैप राउंड वन का अलॉटमेंट जो है वो रिलीज़ होने वाला है। ये सब इंपॉर्टेंट डेट्स आपको ध्यान में रखना ज़रूरी है, ठीक है फ्रेंड्स। मैंने आपको अभी इतना जो बताया, इतनी स्टेप्स जो है वो आपको फॉलो करनी है। इसके अलावा भी अगर से आपको कुछ लगता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, या तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके भी पूछ सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई ज़रूर दूंगा। सो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसी किसी अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। और आपकी जो भी क्वेरीज हो कमेंट में कमेंट करना ज़रूर ना, कमेंट ज़रूर करना।
मैं वहाँ पर आपको रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा।